तो हेलो एवरीवन, वीडियो में आप लोग देख रहे हैं Dunali Web Series का एपिसोड नंबर सिक्स। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं कि रात को सपने में आभा को समीर के बाप के एक नहीं दोनों ही पूरे तीन तीन हथियार दिखते हैं। फिर क्या दोस्तों इसकी बल्ले बल्ले हो जाती है और ये इन तीनों हथियारों का फायदा उठाने के लिए अपने नामर्द पति के जरिए समीर के बाप को आज रात डिनर के लिए इनवाइट करती है। अब दोस्तों इसका जो नामर्द पति होता है जिसका नाम डोरो होता है वो समीर के बाप के पास आता है और इसको बोलता है कि तुमको आज रात मेरी आभा डार्लिंग ने डिनर के लिए इनवाइट किया है तो जरा तैयार होकर आना। अब दोस्तों इसके बाप की भी बल्ले बल्ले हो जाती है क्योंकि ये भी कब से इस रात का इंतजार कर रहा था, लेकिन समीर कभी नहीं चाहता कि इसका बाप आभा के पास जाए, क्योंकि अगर इसका बाप आभा के पास गया तो आभा इसको ऐसा निचोड़ेगी कि ये कभी हिलाने लायक नहीं रहेगा। और ये अपने बाप को रोकने की काफी कोशिश करता है और इसको बोलता है कि पापा जी अगर आपको खाना खाना है तो रोहन से अच्छा खाना कोई और नहीं बनाता, प्लीज आप वहां मत जाइए। तो ये बोलता है कि सर आप चुप रहे, मैं कब से इस रात का इंतजार कर रहा था, डिनर का तो एक बहाना है, मुझको तो आभा से मिलने के लिए जाना है। फिर क्या दोस्तों ये गुलाब का फूल लेकर दौड़े हुए आभा के कमरे पर आ जाता है। अब ये खूंखार शेरनी समीर के बाप को जिस मकसद से अपने पास बुलाती है, दरअसल यहाँ पर उसका उल्टा हो जाता है, क्योंकि रोमांस के दौरान जब ये इसके बाप की पैंट उतारती है तो इसके बाप के तीन नहीं एक ही हथियार होता है और वो भी ढीला होता है। बस दोस्तों अब इसका दिमाग खराब हो जाता है और ये इस बुढ़े को एक जोर से थप्पड़ लगाती है और बोलती है कि मेरे साथ धोखा हुआ है, मुझको तो लगा था कि समीर के दो दो हथियार हैं तो इसके बाप के तीन जरूर होंगे। तो ये बताता है कि अब जो भी है तुमको इससे ही काम चलाना होगा। अब दोस्तों ये इसको वार्निंग देती है और कहती है अब तू बुड्ढे यहाँ से जल्दी से निकल ले, मेरा दिमाग खराब हो गया है, कहीं ऐसा ना हो तेरा एक भी ना रहे। फिर दोस्तों ये इसका बाप जान बचाकर यहाँ से भाग लेता है। अब समीर का बाप गुस्से से अपने बेटे को बोलता है कि मुझको पता चल गया है कि तू यहाँ पर रहकर कौन सी पढ़ाई कर रहा है, बस अब तेरी पढ़ाई कंप्लीट हुई, अब तू शादी के लिए तैयार हो जा। इस बात को सुनकर दोस्तों समीर के कान खड़े हो जाते हैं और ये अपने डैड को बोलता है लेकिन डैड अभी मेरी सात महीने की पढ़ाई और बाकी है, उसके बाद मैं खुद शादी कर लूंगा। तो ये बताता है कि सात महीने की तो बहुत बड़ी बात है, तू देखता जा मैं तेरी शादी सात घंटे के अंदर कैसे करके दिखाता हूँ। उसके बाद दोस्तों इसका जो बाप होता है एक रिश्ता घर पर लेकर आता है। लड़की काफी खूबसूरत होती है और इसका बाप इनको बताता है कि मेरा बेटा लाखों में एक है क्योंकि इसके इसके अंदर एक बहुत बड़ा गुण छुपा हुआ है। तो इसका बाप बोलता है, लड़की का बाप बोलता है कि हमको भी बताइए क्या ऐसा वो कौन सा गुण है। तो ये बताता है कि वो तो गुण हम आपको शादी के बाद ही बचाएंगे क्योंकि सस्पेंस रखना चाहते हैं। अब दोस्तों ये दोनों समधी कमरे में चले जाते हैं और ये दोनों लड़का लड़की बातें करना शुरू कर देते हैं। तो लड़की बोलती है कि मैं शादी तो करना चाहती हूँ लेकिन उससे पहले हमको एक दूसरे को जानना बहुत जरूरी है। तो समीर इसका कॉन्टैक्ट नंबर ले लेता है ताकि ये इससे बातें कर सके। अब दोस्तों इसी तरीके से वेब।